इस वीडियो में simply explain करने वालों की जो CoinDCX Go application है उसके माध्यम से आप अपना पैसा बैंक में withdrawal कैसे करेंगे सबसे पहले तो आपके पास अगर holding है किसी coin की तो आपको उसको sell out करना होगा अगर आपके पास bitcoin है तो यहाँ पे देखो coins आपको दिखाए देंगे वो coins आप simply sell out कर देंगे जैसे bitcoin है तो bitcoin पे click करूँगा sell पे click करूँगा और जितना भी sell करना चाहता हूँ वो simply sell out कर दूँगा ठीक है तो अगर आपके पास already wallet में है तो किस तरीके से करेंगे account पे नीचे click करेंगे यहाँ पे available balance आपको दिखाए देगा जैसे की 602 रुपए मेरे पास है available balance पे मैं click करूँगा यहाँ पे उसके बाद मैं withdraw fund पे click करूँगा नीचे so simply थोड़ा सा wait करेंगे processing होगा उसके बाद मैं आप कितना amount यहाँ से withdrawal करना चाहते हैं 500 रुपीज कम से कम होगा इस चीज़ का ध्यान रखें मैं 100% करना चाहता हूँ verify पे click करूँगा verify पे click करने के बाद मुझे हाँ पे 2FA डालना है 2FA वो अगर देखो अगर आप mobile का OTP लगा रखा होगा तो mobile वाला डाली है email वाला लगा रखा है यहाँ पर processing में दिखा रहा है यहाँ पर इसको time लगता है update होने में बटम आपको बताता हूँ आपने मेरा time देख लिया हो गया वीडियो को थोड़ा rewind कर लीजिए मैं आपको message दिखा देता हूँ bank से जो message आया है आप यहाँ पर देख सकते हैं 15 seconds के अंदर पैसा आ जाता है अगर आपको time लगता है तो आप patience रखके 10-15-20 minute भी लग सकता है तो tension करने की ज़रूर बिल्कुल भी नहीं है इस तरीके से आपका जो पैसा पड़ा हूँ है CoinDCX Go application में उससे आप अपने bank account में पैसा कुछ इस तरीके से विड्रोल कर सकते हैं मैं मिलूँगा एक और ऐसे ही interesting वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदेवातरम अस्तरीय मस्कुराते रहे